हेलो दोस्तो मैट सवीत अरुण में आपका स्वागत हैं कैसे आप सभी लोग उम्मित करते हैं कि आप सभी लोग बहुत यह अच्छे होंगे तो दोस्तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं और दोस्तो इस से पहले मैंने टाइप 3 तक के अलालग टाइप के वीडियो अपलोट कर दिया हैं यहादि आपने अभी तक नहीं देखे तो उसकी भी प्लेलिस्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बोक्स में दे रहे हैं ताइए दोस्तो हम शुरू करते हैं टाइप 4 का पहला कोश्चन से एक दुकानदार अपने लाब की गंड़ना विक्रे मुल्य के उपर करता है और इस पकार उसे 12 से 1 बटा 2 पतिशत का लाब होता है तो उसका लाब क्रे मुल्य पर ग्याद करो हमें क्या कहा है कोश्चनस म उसका लाब का पतिशत हुआ 12 से 1 बटा 2 परसेंट अगर हम 12 से 1 बटा 2 पतिशत को सोल्व करते हैं तो यह होता है एक बटा 6 कितना होता है एक बटा 6 होता है सोरी एक बटा 8 होता है क्योंकि 12 से 1 बटा 2 परसेंट को हम सोल्व करेंगे तो एक बटा 8 होगा लेकिन हमसे कहा क् कि वो लाप के गड़ना कर रहा है ना वो विक्रे हमुल्य के उपर कर रहा है यानि कि यह जो में आठ सर्फियाना कि हम लिखते हैं 50–303. तो यहले एक़ गहो रहा है हमें प्रोफिट हो रहा है क्या हो रहा है प्रोफिट हमें कहा Hello कि अगर उपर करता हैंनी खुद की जब किया है वह model मॉल्य की टीजुर टो हम जानते हैं हमेशन एक हमेशन क्या है। कि लाप की गणना क्राइम मुल्य पर गयाद करो अगर हम यहां से यहां का difference देखते हैं हम तो कितना इस पास एक क Dü मरा है कि पर तो हमें लाप कम में कि इसके के क्राइम उल्य के उपर तो 가지 कम हमारे की साथ और इंटू तो दोस्तों इस तरह से सोलो करते हैं लेकिन आपको समझाने के लिए इतना कुछ लिखा है आप इसको शोट भी कर सकते हैं क्रेट के 12 से 1.2 पर से की बाद की है एक नीचे वाली या नीचे वाली वालिक भी कि हो लाब हो रहाए रहा है तो आपया घटा कि 14 से 2 बटा 7 परसें इस questions का answer है आईए दोस्तो इसी टाइप का हम एक questions और सोलो करते हैं ताकि आपको और भी अच्छी तरीके से questions समझ में आ जाए दोस्तो अगला question से एक वस्तू को 8 से 1 बटा 3 परतिशत लाप पर बेची जाती है लेकिन दुकांदार लाप पतिशत विक्रे मुल्य पर ग्यात करता है तो दुकांदार का वास्तोविक लाप पतिशत ग्यात करो हमें क्या कहा है किसी वस्तू को तो 8 से 1 बटा 3 पतिशत के लाब पर बेची जाती है अगर हम 8 से 1 बटा 3% को सोलव करेंगा 8 या 24 इस वरें 25 बटा 3 और परसेंटेज को अटाएंगे तो बटा में हो जाएगा 100 तो 25 से कटाएगा 100 यानी कि वो वस्तु को जो है 12 है 12 के उपर कितना एक का लाब हो रहा है लेकि पतिशत जो है ना वो विक्रही मुल्य पर ग्याद करता अगर उसका विक्रही मुल्य 12 है यानि कि सेसलिंग प्रैस हो जाएगा कूँगि अगर हमें जो लाव हो रहा है उसको अगर को मतला रहत सेसलिंग से लाप को कटा दीनितों गयारा चलीरर बैसल्य बराबर होता है SP यानि कि क्राइम मुल्य बराबर होता है विक्रे मुल्य माइनस लाब विक्रे मुल्य कितना है 12 और लाब कितने का हुआ एक का तो यहां हम गटाएंगे तो 11 यानि कि क्राइम मुल्य कितना आएगा क्राइम मुल्य आएगा हमारे पास 11 वही मैंने आपको सीधा बता दिया है कि जो अब नीचे वाली विल्यू है ना उसमें से उपर वाली को गटा के नीचे लिख कर गुणा कर दो आपको इतना लिखने की कोई ज़रुत नहीं है आए दोस्तों इसी टाइप का हम एक कोश्चन से लिखिए आपको कर दोस्तों और मिल्यू कि करता है यह यानि कि एसपी तो प्रोफिट कितना का और प्रोफिट हो रहा हमें एक का तो हमें सिधर निकल लेंगे पांच मिने कितने का लाव हुआ एक लाव हुआ तो कर दो हमारा अंसर आजाएगा सो कटेगा पच्चीस बा यानिकि दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे समझाने का दोनों तरीके से कोश्चन समझ में आ गये होंगे और दोस्तों इदे आपको वीडियो अच्छा लागा तो प्लेस मेरे चैनल को जुरूर सेस्क्राइब कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेर कीज और दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद